विजय नायर को लेकर के आम आदमी पार्टी का दावा है कि वो गुजरात में जो पार्टी का मीडिया मैनेजमेंट है वो संभाल रहे थे। कहीं ना कहीं इस पूरे दावे में दम भी है, क्योंकि पंजाब चुनाव में जिस तरीके से लगभग लगभग पूरा मीडिया मैनेजमेंट संभाला था विजय नायर ने, उसके बाद गुजरात चुनाव में उनकी भूमिका काफी महत्वपूर्ण हो गई थी। और जैसे जैसे गुजरात चुनाव पास आते जा रहे हैं, नजदीक आते जा रहे हैं, उसमें उन्होंने एक तरीके से रणनीति भी तैयार कर ली थी। पार्टी के जानकार बताते हैं कि लगभग आधी स्ट्रेटजी तैयार थी और स्ट्रेटजी में कई सारी चीजें होती हैं, जैसे कि अरविंद केजरीवाल के भाषण से लेकर उनके वक्तव्य और बाकी पार्टी के सोशल मीडिया पर क्या कुछ जाएगा, मीडिया मैनेजमेंट कैसे होगा, कहां पर इंटरव्यू देना है, कहां पर कौन सी रैली होनी है, उसकी टाइमिंग क्या होगी, उसमें क्या कुछ मुद्दे होंगे और यहां तक कि जो नारे हैं वो कैसे डिसाइड किए जाएंगे, इन सब चीजों में विजय नायर की भूमिका काफी अहम मानी जाती है। गुजरात चूंकि एक बहुत मुश्किल चुनाव है और पंजाब से कहीं कठिन चुनाव है, तो इसलिए पंजाब में एक सफल एक्सपेरिमेंट के बाद जो उनकी भूमिका थी गुजरात चुनावों को लेकर के वो काफी अहम हो गई थी और इसीलिए लगातार विजय नायर काम कर रहे थे उस स्ट्रेटजी पर कि किस तरीके से बिल्कुल जीरो से लेकर के आगे सत्ता के करीब तक गुजरात में आम आदमी पार्टी को पहुंचाया जाए, कौन से नेता होंगे, कौन से मुद्दे होंगे, कौन सा नारा होगा, कौन सी ऐसी बात होगी जो जनता के बीच में गुजरातियों में जाकर के क्लिक कर जाएगी। इन सब चीजों पर लगातार काम चल रहा था। और जैसा मैंने बताया कि अरविंद केजरीवाल के खासम खास हैं, यानी उनकी तमाम बातें, उनका पब्लिक अपीयरेंस कैसे होगा, मीडिया अपीयरेंस कैसे होगा, सोशल मीडिया पर क्या कुछ होगा और उसके बाद उसके इर्द गिर्द पूरा ताना बाना जो चुनाव का है वो कैसे बुना जाएगा, उसमें विजय नायर की भूमिका काफी अहम थी। उनका बैकग्राउंड भी इवेंट मैनेजमेंट का है और जब दिल्ली चुनाव हुए थे तब उन्होंने जो तमाम इवेंट मैनेजमेंट है उसका काम देखा था, लेकिन पंजाब चुनावों से उनकी भूमिका कहीं ज्यादा बढ़ गई थी। पंजाब चुनाव में लगभग लगभग पूरा मीडिया का काम और जो भी कम्युनिकेशन से जुड़ी हुई रणनीति थी वो विजय नायर ने खुद बनाई थी, इसीलिए गुजरात चुनाव के लिए उनकी अहमियत कहीं ज्यादा।